जी बिल्कुल, तो जो भारतीय सरकार है, इंडियन गवर्नमेंट है, वो भी वहाँ से बच्चों को और वहाँ के भारतीय नागरिक जो वहाँ पर बसे बसे हुए हैं, वहाँ पर स्टडी के लिए गए हैं, उनको निकालने की कोशिश कर रही है। Operation Ganga अभी भी जारी है। महा सिद्दीकी, आपका शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। આગળ વધીએ તો યુક્રેનમાં જે ફસાયેલા ભારતના વિદ્યાર્થીઓને બચાવવા માટે ભારત સરકાર દ્વારા Operation Ganga ચલાવવામાં આવી રહ્યું છે. આ અંતર્ગત આજે રોમાનિયાના અડત્રીસ જેટલા વિદ્યાર્થીઓ દિલ્હી પહોંચ્યા છે, જેમને યુક્રેન દ્વારા લવાયા છે, યુક્રેનથી લવાયા છે ને આ તમામ વિદ્યાર્થીઓ દિલ્હીથી ગુજરાત માટે રવાના થશે. તો યુક્રેનથી પરત આવેલા વિદ્યાર્થીઓએ કહ્યું છે કે તેઓએ જીવનમાં ક્યારેય વિચાર્યું ન હતું તેટલું ભયાનક યુદ્ધ તેમને ત્યાં જોવા મળ્યું છે.
रूस और यूक्रेन के बीच जंग जारी है और बहुत सारे भारतीय छात्र वहां पर फंसे हुए हैं। उनको निकालने के लिए केंद्र सरकार की तरफ से Operation Ganga चलाया जा रहा है और इसी Operation Ganga के तहत बहुत सारे गुजरात के बच्चे आज दिल्ली पहुंचे हैं। उन्हीं से हम बात करेंगे किस तरीके की परेशानियां थी, वो कैसे यहाँ पर पहुंचे। तो आप देख रहे होंगे कि ये जो बस है, इस बस में बैठकर जो यूक्रेन से बच्चे पहुं- अ, यहाँ पर वापस आए हैं, ये सभी अहमदाबाद जा रहे हैं जो कि वहां पे पढ़ाई के लिए गए थे। आप बताइए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम गुज्जर चिराग है।
तो चिराग, आप आज पहुंचे हैं यहाँ पर।
हाँ।
यूक्रेन में जब आप थे, किस तरीके के हालात थे, कैसे आप बॉर्डर पर पहुंचे, क्या-क्या परेशानियां सामने आई?
हम मैं टर्नोपिल में पढ़ता हूँ यूक्रेन में। वहाँ से हमें बस प्रोवाइड की गई थी बॉर्डर तक। फिर वहाँ हम बॉर्डर से पाँच छः किलोमीटर पहले उतर गए, लंबी लाइन थी <clears throat> traffic की, तो वहाँ से हम चल के गए थे। <clears throat> फिर बॉर्डर पे भी बहुत सारे बच्चे थे, दो तीन हज़ार, तो उसमें भी बहुत वेट करना पड़ा हमें एक दिन।
तो कितना टाइम लगा आप लोगों को वहां पहुंचने में?
वहाँ पहुँचने में हमें शायद आठ से दस घंटे लगे थे।
तो उस आठ दस घंटे में जब, अ, वहां पर युद्ध शुरू हुआ, किस तरीके के हालात थे, क्या घर वालों से किसी तरीके से संपर्क हो पा रहा था?
हाँ, संपर्क हुआ पर हम फ़ोन पे वीडियो कॉल पे बात कर रहे थे और वैसे युद्ध का भी बहुत था।
अच्छा, आप बताइए, क्या नाम है आपका?
कलसरी आशीष।
आप बताइए, क्या कहना चाहते हैं?
अ, कोई कहने में तो कुछ नहीं है कि हमारे जो हालात थे पोलैंड से तो अच्छे थे। पोलैंड के बॉर्डर में देखो तो बच्चों को लाठियाँ भी पड़ी है और खाने का नहीं मिला था दो दो तीन तीन दिन तक, और टेम्परेचर देखा तो माइनस पाँच था। हमारे देखा तो हमारे वो पोलैंड से अच्छा है। पोलैंड में तीस किलोमीटर चालीस किलोमीटर लंबी कतार थी गाड़ियों की, तो बच्चे को चल के जाना पड़ता था। हमारे पैदल पाँच या छः किलोमीटर चल के जाना पड़ता था।
બુલેટિનમાં આગળ વધીશું નાનકડા બ્રેક બાદ.